नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी को Techie Raj YouTube channel पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप सिंडिकेट बैंक का इंटरनेट बैंकिंग एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे आप भर सकते हैं। तो जा-, जानने के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा और यदि अपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके उस bell icon को भी दबाना ताकि मेरे हर वीडियो का अपडेट आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों बिना देर किए चलिए शुरू करते हैं। जिसकी आप देख सकते हो दोस्तों स्क्रीन पे मेरे पास पड़ा हुआ है यहाँ पे form, internet banking application form है। आप चाहो तो इसे डाउनलोड कर सकते हो, लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन पे। और उसके बाद दोस्तों इसको फिलअप कैसे करें, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि to the branch manager Syndicate Bank और यहाँ पे ब्रांच का नाम आपको भरना है, ठीक है। उसके बाद में आपको इसे ऐसे ही छोड़ दीजिएगा, ये ऑफिस यूज़ के लिए होगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे आपको बताया गया कि please tick the applicable option. तो यहाँ पे दोस्तों आपका एप्लीकेबल ऑप्शन आपका बैंक आ, आ, किस प्रकार का है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों सबसे ऊपर आप देख सकते हो I we wish to apply for the internet banking service, corporate internet banking facility and request you to enable the service view only और व्यू एंड ट्रांजैक्शन फंड। तो सेकंड वाला आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। और उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे, आ, जो भी आपका अकाउंट कंस्टिट्यूंसी है वो आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आप अदर्स सेलेक्ट कर सकते हो, आपका जो भी है अकाउंट वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद में आपको यहाँ पे अपना नाम लिखना है, यहाँ पे आपका एड्रेस है और यहाँ पे आपका मेल लिखना है, यहाँ पे पिन कोड और यहाँ पे पैन कार्ड नंबर है तो लिख सकते हो, टेन नंबर है तो लिख सकते हो, वरना ऐसे ही छोड़ दीजिएगा। और यहाँ पे कस्टमर आईडी लिखना है, कस्टमर आईडी आपके पासबुक पे रहेगा जो कि आपका सीआईएफ नंबर होता है वो आपके यहाँ पे लिखना है। और account number, uh, attach to the customer ID. तो दोस्तों आपका जो कस्टमर आईडी आप दे रहे हो वही अकाउंट नंबर आपको देना है, आपका अकाउंट नंबर वहीं पे आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद में आपको क्या करना है, please add a separate sheet for more accounts. उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, details of the person initiate authorise to operate the above accounts through net banking solution, the name of the user designation, ठीक है, name of the user designation. तो दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, आपका नाम लिखना है पूरा। उसके बाद में यहाँ पे आपको यूज़र आईडी भरना है। यूज़र आईडी दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ, आ, यहाँ पे आपको बताया गया है कि यूज़र आईडी किस प्रकार से भरना है, ठीक है। यूज़र आईडी आपको यहाँ पे बताया गया है, एग्जाम्पल इस प्रकार से आपको एक यूज़र आईडी बना के भरना है जो कि आपको बैंक की तरफ से मिल जाएगा बाद में, जो आप यहाँ पे बना के देंगे वही आपको मिल जाएगा यूज़र आईडी, ठीक है। उसके बाद में डेट ऑफ बर्थ आपको भरना है और यहाँ पे मोबाइल नंबर आपको देना है, ठीक है। और ये चीज़ें जो है आपको यहाँ पे बताया गया है कि आपको क्या करना है क्या नहीं। Select any one of the following device type में, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे अभी आपको क्या करना है, अभी नीचे आपको जाना है और नीचे जाना है, नीचे जाना है, नीचे जाने के बाद में details of the person authorise as corporate administrations, तो यहाँ पे provide authorisation user ID as entered in I above. तो यहाँ पे ऊपर में आपने जो यूज़र आईडी आपने डाला हुआ है वो सेम यूज़र आईडी यहाँ पे भी डाल दीजिएगा, बता रहे हैं। और उसके बाद में दोस्तों आपको बताया जाएगा please provide account of which specific transaction can be initiate, please tick mark the relevant transaction type. तो आपको ट्रांजैक्शन टाइप में क्या क्या चाहिए वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। सबसे पहले आपका अकाउंट नंबर भर दीजिए, आपको फंड ट्रांसफर का फैसिलिटी चाहिए टिक मार्क कीजिए, टैक्स वगैरह का चाहिए तो टिक मार्क कीजिए, वरना ऐसे ही छोड़ दीजिएगा। ई फिलिंग आईटी रिफंड वगैरह चाहिए सेलेक्ट कीजिएगा, बिल पेमेंट चाहिए हाँ सेलेक्ट कीजिए, एनईएफटी चाहिए select, RTGS select, bulk payment select.
ऑलमोस्ट हर हमें इंटरनेट बैंकिंग में चाहिए होता है, तो सारे सेलेक्ट कर सकते हैं आप, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे please select the per day limit for the below transaction type. तो पर डे प्रतिदिन का आप जो है अपने इंटरनेट बैंकिंग में लिमिट वगैरह भी लगा सकते हैं। फंड ट्रांसफर में आप कितना तक का लिमिट लगाना चाहते हैं, दिन में सिर्फ दस हज़ार ही लोगों को सेंड करना चाहते हैं तो वो लिमिट लगा सकते हैं। बिल पेमेंट में कितना करना चाहते हैं तो पर डे का लिमिट वगैरह भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। लेकिन आप नहीं करना चाहते तब आप ऐसे ही छोड़ सकते हैं, बाय डिफॉल्ट जो है वही आपका रह जाएगा, ठीक है। ट्रांजैक्शन का वैसे कोई लिमिट नहीं है, यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि please provide the authorization level maximum five allowed for different amount ranges. तो ये दोस्तों आपको भरने का ज़रूरत नहीं है, ये आप बाद में इंटरनेट बैंकिंग में कर सकते हैं, ये कोई ज़रूरत नहीं है आपको। उसके बाद में please provide please create user ID in the above name for the purposes mention. तो जनरल इन्फॉर्मेशन डिक्लेरेशन वगैरह आपको दिया है। उसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको यहाँ पे डेट लिखना है, ठीक है। यहाँ पे आपको डेट लिख देना है और बाकी आपका जितना भी रहेगा दोस्तों यहाँ पे ये आपका बैंक की तरफ से रहेगा, आपको यहाँ पे कुछ भी छेड़खानी नहीं करना है। तो ये सारा कुछ भरने के बाद में बैंक में जाके आपका ब्रांच मैनेजर को सबमिट कर दीजिएगा। सबमिट करने के बाद में Syndicate Bank की तरफ से जितना दिन भी आपको लगेगा एक्टिवेट होने में, उसके हिसाब से आपका इंटरनेट बैंकिंग एक्टिवेट हो जाएगा। तो दोस्तों मुझे पूरा उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, अभी के लिए इतना ही। Till then bye bye, see you.